सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो भाइयों, एक और नई वीडियो के साथ मैं फिर हाजिर हूं और आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं प्लेटिना की लॉकेट जो हमने ली है मिंडा के अंदर। अब आप सोच रहे होंगे कि हमारे पास तीन बॉक्स क्यों हैं, तो तीन बॉक्स हमारे पास इसलिए हैं। पहला जो है हमारे पास कंप्लीट लॉकेट है, हम इसके प्राइस देखेंगे और कंप्लीट किट के साथ क्या क्या आता है हम वो भी देखेंगे। दूसरा हमने लिया है सिंगल लॉक है, इसके प्राइस भी हम देखेंगे। और तीसरा जो है हमारे पास टंकी की कैप है, तो इन सब के प्राइस देखेंगे, इनकी unboxing देखेंगे और कंप्लीट लॉक के साथ क्या क्या आता है हम वो भी देखेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बने रहिए वीडियो में। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं लॉक किट। सबसे पहले हम लॉक किट देख लेते हैं। ओल्ड मॉडल प्लेटिना की ये लॉक किट है, प्राइस और बाकी की कुछ डिटेल है इसके ऊपर हम वो देख लेते हैं। देखिए, ignition switch cum steering lock one N यानी कि सिंगल लॉक इसके अंदर आएगा। Tool box, tool box lock one यानी कि एक जो है टूल बॉक्स का इसके अंदर लॉक आएगा। की इसके अंदर दो मिल जाएंगी। फुल किट लॉक वन यानी कि सिंगल डब्बा है, फोर प्लेटिना सौ सीसी। अगर इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट की बात करते हैं, सितंबर 2021 मैन्युफैक्चरिंग डेट है। और अगर हम इसकी प्राइस की बात करते हैं, पाँच सौ छप्पन रुपये इसकी एम आर पी है। तो इसको निकालते हैं डिब्बे से बाहर। डिब्बा मैंने कर दिया है ओपन, डिब्बा हम रखते हैं साइड। देखिए कुछ इस तरीके की पैकिंग के साथ ही आ जाएगा। पन्नी के ऊपर भी मिंडा मिंडा लिखा हुआ है। अब हम फटाफट इसको ओपन कर लेते हैं और पन्नी से निकालते हैं इसको बाहर। और पन्नी हमने इसकी फाड़ दी है और फटाफट निकाल लेते हैं बाहर। देखते हैं क्या-क्या इसके अंदर निकलता है। पन्नी रखते हैं इसकी साइड और सीधा आते हैं लॉक के ऊपर। देख सकते हैं चार वायर का ये लॉक है, प्लेटिना ओल्ड मॉडल का। क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी बहुत ही उम्दा है, बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग के साथ ये लॉक आ जाएगा। देख सकते हैं आप, बहुत ही प्यारी इसकी फिनिशिंग है। और चाबी की बात करते हैं तो दो चाबी आपको मिल जाएंगी इसके साथ। चाबी के ऊपर भी देख सकते हैं मिंडा लिखा हुआ है यहाँ पे। और साइड पैनल का एक लॉक मिल जाएगा किट के साथ। देख सकते हैं आप, ये साइड पैनल का लॉक है और एक छोटा सा लॉक और मिल जाएगा इसके साथ, यानी कि ये लॉक है टंकी की कैप का। लॉक किट के साथ टंकी का कैप नहीं आता है, ये सिंगल लॉक आता है कैप की जगह, यानी कि कैप के अंदर ये लॉक लग जाएगा। पाँच सौ छप्पन रुपये कंप्लीट लॉक किट की एम आर पी है मिंडा की। अब हम देख लेते हैं इसका मोमेंट कैसा है। अगर देखिए मोमेंट की बात करें तो मिंडा की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया होती है और मोमेंट भी बहुत ही अच्छा है इसका कंप्लीट लॉक किट का। अब हम इसको रख देते हैं साइड दूसरा वाला जो पार्ट है वो है फ्यूल टैंक की कैप। अनबॉक्स करने से पहले हम इसका पार्ट नंबर वगैरह चेक कर लेते हैं। देखिए fuel tank cap net quantity इसकी वन पीस है। पार्ट नंबर की बात करते हैं F C four eight five zero Z, ये इसका पार्ट नंबर है फ्यूल टैंक कैप। और देखते हैं वन एन मतलब ये सिंगल कैप है। की की बात करते हैं, दो की इसके अंदर मिल जाएंगी। फोर कैलिबर ओल्ड मॉडल देख सकते हैं आप, यानी कि कैलिबर और प्लेटिना दोनों के अंदर ये लग जाएगा। अप्रैल 2021 मैन्युफैक्चरिंग डेट है। एमआरपी की बात करते हैं तो तीन सौ इकसठ रुपये इसकी एमआरपी है। तो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा किट और ये टंकी की कैप के ऊपर कितना आपको लेस मिलने वाला है, यानी कि कितना इसके ऊपर डिस्काउंट मिल जाएगा। तो फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं। तो डिब्बा हमने कर दिया है अनबॉक्स, डिब्बा रखते हैं साइड। देखिए कुछ इस तरीके का आ, पन्नी के ऊपर भी मिंडा मिंडा लिखा हुआ है हर जगह। फटाफट इसको पन्नी से बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं इसकी क्या क्वालिटी रहने वाली है। तो पन्नी से हमने निकाल लिया है बाहर, एक और पन्नी है उससे भी इसको बाहर निकाल लेते हैं। पन्नी रखते हैं इसकी साइड और सीधा आते हैं इसकी क्वालिटी के ऊपर। देख सकते हैं गोल वाली ये कैप है प्लेटिना की। आ, क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है और देख सकते हैं आप यहाँ पे इसके ऊपर मिंडा लिखा हुआ है और कुछ कोडिंग भी दे रखी है। अगर फिनिशिंग की बात करें तो भाई क्वालिटी इसकी बहुत ही बढ़िया है। और चाबी की बात करते हैं तो दो चाबी आपको इसके साथ मिल जाएंगी। और जो किट के अंदर हमने लॉक देखा था छोटा सा, वो ये लॉक है, ये ढक्कन इसके अंदर नहीं आता, यानी कि लॉक किट के अंदर ये कैप नहीं आती है। हीरो की अगर हम गाड़ी देखते हैं तो जितने भी लॉकेट हैं सबके अंदर टंकी का लॉक आता है। और अगर हम बजाज की बात करते हैं प्लेटिना की, तो उसके अंदर ये छोटा सा एक लॉक किट के अंदर दिया हुआ है और टंकी की कैप हमें अलग से लेनी होगी। देख सकते हैं आप। क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी इसकी बहुत ही शानदार है। अगर हम एमआरपी की बात करते हैं तो देख सकते हैं आप तीन सौ इकसठ रुपये इसकी एमआरपी, यानी कि काफ़ी महंगा ये कैप है, तीन सौ इकसठ रुपये का ये कैप है। चलिए अब हम इसको रख देते हैं साइड और एक और पार्ट है हमारे पास, हम वो भी देख लेते हैं। देखिए सिंगल लॉक है प्लेटिना का जो हमने लिया है मिंडा के अंदर। फटाफट इसको अनबॉक्स करें उससे पहले हम इसका पार्ट नंबर वगैरह देख लेते हैं। देखिए पार्ट नंबर स्टार्ट होता है यहाँ से S W one two one six Z, ये इसका पार्ट नंबर है। Ignition switch cum steering lock है, स्टेयरिंग लॉक या इग्निशन स्विच आप दोनों में से कुछ भी इसको बोल सकते हैं। नेट क्वांटिटी इसकी वन पीस है। की की बात करते हैं तो दो की मिल जाएंगी फोर सी टी हंड्रेड, यानी कि सी टी हंड्रेड और प्लेटिना दोनों के अंदर ये लग जाएगा। अक्टूबर 2022 मैन्युफैक्चरिंग डेट है और चार सौ निन्यानवे रुपये इसकी एम आर पी है। फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं और निकालते हैं डिब्बे से बाहर। डिब्बा रख दिया है मैंने इसका साइड। अब हम इसको पन्नी से बाहर निकाल लेते हैं और चाबी इसकी पहले ही निकल चुकी है।
देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके की इसकी क्वालिटी आएगी और सेम टू सेम जैसा कि हमने किट के अंदर लॉक देखा था, बिल्कुल सेम लॉक इसके अंदर मिल जाएगा, बिल्कुल भी थोड़ा बहुत भी फ़र्क इसके अंदर नहीं है। और ये सिंगल लॉक है और ये वाली जो हमने आपको किट दिखाई थी, तो क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी इसकी भी बहुत ही बढ़िया है भाई। मिंडा के अंदर जितने भी लॉक किट आती हैं या फिर सिंगल लॉक आते हैं, क्वालिटी का कोई जवाब ही नहीं है, बिल्कुल ही लाजवाब क्वालिटी के साथ ये लॉक आ जाएगा, बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग के साथ। चलिए अब हम इसको रख देते हैं साइड। तो UNBOXING हम सबकी देख चुके हैं, अब हम बात करते हैं डिस्काउंट की। इन सब के ऊपर कितना डिस्काउंट हमें मिल जाएगा। सबसे पहले देख लेते हैं कैप, तीन सौ इकसठ रुपये इसकी एम आर पी है, दो सौ अस्सी रुपये का हम रिटेल में इसको कहीं से भी खरीद सकते हैं, सिंगल पीस के अंदर भी ये हमें मिल जाएगी। अब बात करते हैं सिंगल स्विच की, चार सौ निन्यानवे रुपये इसकी एम आर पी है और ये भी हमें चार सौ रुपये का सिंगल स्विच मिल जाएगा प्लेटिना का मिंडा के अंदर। और अगर हम बात करते हैं कंप्लीट किट की, पाँच सौ छप्पन रुपये इसकी एम आर पी है और साढ़े चार सौ रुपये की हमें कंप्लीट किट भी मिल जाएगी प्लेटिना की मिंडा के अंदर। अगर यही किट हम बजाज की हंड्रेड परसेंट जेन्युइन खरीदते हैं तो छः सौ रुपये इसकी एम आर पी है और उसके अंदर भी मिंडा ही निकलेगा, क्योंकि बजाज का हंड्रेड परसेंट जो जेन्युइन वेंडर है वो मिंडा ही है। यानी कि अगर आप बजाज की किट खरीदेंगे लॉक किट कंप्लीट, तो उसके अंदर भी मिंडा ही निकलने वाली है। और अगर आप मिंडा खरीदते हैं तो साढ़े चार सौ रुपये की आपको पड़ जाएगी और आप बजाज में जाते हैं यही किट लेने तो छः सौ रुपये की आपको मिल जाएगी। यानी कि मिंडा में आप ख़रीद के और अपने डेढ़ सौ रुपये बचा सकते हैं। तो इसको अब हम रख देते हैं साइड। हम चाबी की बात करते हैं तो देखिए मिंडा की ये सिंपल चाबी है और बजाज की किट के अंदर जो चाबी निकलेगी उसके ऊपर आपको सिर्फ लोगो मिल जाएगा। यहाँ पे चाबी दोनों की सेम है, लॉकेट भी दोनों की सेम है। और अगर हम मिंडा के अंदर किट की और सिंगल लॉक की बात करते हैं तो सिर्फ पचास रुपये का फ़र्क है, कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। सिंगल लॉक आपको चार सौ रुपये का मिल जाएगा और किट आपको साढ़े चार सौ रुपये की मिंडा के अंदर मिल जाएगी। तो दोस्तों कमेंट करके फटाफट बताइए कि आप इन दोनों में से कौन सी ख़रीदना चाहेंगे, किट या फिर सिंगल लॉक। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा।